हाँ जी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sky chemistry classes में। और आज की इस क्लास में अपन देखने वाले हैं आबंध प्राचल यानी Bond parameters, बंध से संबंधित या आबंध से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु। और उस आबंध प्राचल के अंदर फर्स्ट है आबंध लंबाई। तो आबंध लंबाई किसको कहते हैं? तो किसी अणु के अंदर आबंधित परमाणुओं के बीच की साम्यावस्था दूरी आबंध लंबाई कहलाती है। जैसे ये क्लोरीन है, उसका ये एक एटम है और ये क्लोरीन का दूसरा एटम है। इन दोनों परमाणुओं के नाभिकों के बीच की जो दूरी है, डिस्टेंस जो है, वो कहलाती है आबंध लंबाई। यानी यहाँ से लेके ये डिस्टेंस जो है वो Bond length, आबंध लंबाई। इस नाभिक की इस नाभिक से साम्यावस्था दूरी आबंध लंबाई कहलाती है। यदि इसकी रेडियस ए है, आर ए है, इसकी रेडियस आर बी है, तो R A plus R B बराबर हो जाएगा Bond length, बंध लंबाई। अब देखो, मैं यदि डेफिनेशन की बात करूं तो किसी अणु में आबंधित परमाणुओं के नाभिकों के बीच की साम्यावस्था दूरी, किसी अणु में बंधित परमाणुओं के नाभिकों के बीच की साम्यावस्था दूरी आबंध लंबाई कहलाती है। कि दो परमाणु हैं जो आपस में बंधे हुए हैं, किसी अणु के दो परमाणु आपस में, जैसे सी एल टू का ये मॉलिक्यूल है, इसमें सी एल टू के दो परमाणु आपस में बंधे हुए हैं, इन दोनों परमाणुओं के नाभिकों के बीच की दूरी, ये जो डिस्टेंस है वो कहलाती है आबंध लंबाई। अब दोनों परमाणु जब अलग-अलग साइज के हैं तो ये आर ए अलग हो सकती है, आर बी अलग हो सकती है, या दोनों सेम भी हो सकती है। अब इसको आबंध लंबाई को स्पेक्ट्रमी, एक्स किरण विवर्तन और इलेक्ट्रॉन विवर्तन विधियों से ज्ञात कर सकते हैं। स्पेक्ट्रमी कॉमा एक्स किरण विवर्तन और इलेक्ट्रॉन विवर्तन, इन विधियों से अपन ज्ञात कर सकते हैं कि आबंध लंबाई कितनी होगी। तो ये तो बात हुई आबंध लंबाई की। नेक्स्ट है अपना देखो Bond parameters के अंदर आबंध कोण। तो आबंध कोण क्या होता है? तो किसी अणु के अंदर केंद्रीय परमाणु के आसपास उपस्थित, जैसे ये एच टू ओ मॉलिक्यूल है, इसके अंदर ये केंद्रीय परमाणु है। किसी अणु में केंद्रीय परमाणु, इसको कह रहे हैं केंद्रीय परमाणु, किसी अणु में केंद्रीय परमाणु के आसपास उपस्थित आबंधी इलेक्ट्रॉन, ये भी आबंधी है, ये भी आबंधी है, आबंधी इलेक्ट्रॉन युग्म को धारण करने वाले कक्षकों के बीच, यानी इन इलेक्ट्रॉनों को धारण करने वाले जो कक्षक हैं और इन इलेक्ट्रॉनों को, ये आबंधी इलेक्ट्रॉन है, धारण करने वाले जो कक्षक हैं उनके बीच जो एंगल बन रहा है, यानी ये वाला बॉन्ड पेयर्स को धारण करने वाले, रखने वाले कक्षकों के बीच जो एंगल बन रहा है वो क्या कहलाता है? Bond angle कहलाता है, आबंध कोण कहलाता है। डेफिनेशन की बात करूं तो किसी अणु के, किसी अणु के, ये कोई अणु है, केंद्रीय परमाणु, केंद्रीय परमाणु के आसपास उपस्थित आबंधन इलेक्ट्रॉन युग्म को, आबंधन इलेक्ट्रॉन युग्म को, कौन से आबंधन इलेक्ट्रॉन युग्म, ये और ये इलेक्ट्रॉन युग्म को धारण करने वाले, धारण करने वाले, तो आबंधन इलेक्ट्रॉन युग्म को धारण करने वाले कक्षकों के, कक्षकों के मध्य पाए जाने वाले, पाए जाने वाले या मध्य बनने वाले, कक्षकों के मध्य बनने वाले, बनने वाले कोण को आबंध कोण कहते हैं। कौन सा कोण? आबंध कोण कहते हैं। तो केंद्रीय परमाणु के आसपास, जैसे ये एच टू ओ मॉलिक्यूल है इस टाइप का, इसमें केंद्रीय परमाणु के आसपास उपस्थित आबंधी इलेक्ट्रॉन युग्मों को या आबंधी इलेक्ट्रॉन युग्म, इनको धारण करने वाले, यानी आबंधी इलेक्ट्रॉन युग्म जिन कक्षकों के अंदर मौजूद है उन कक्षकों के मध्य बनने वाले एंगल को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? आबंध कोण के नाम से जानते हैं। और आबंध कोण जो है वो स्पेक्ट्रमी विधियों द्वारा ज्ञात किया जाता है। कौन सी विधियों द्वारा? स्पेक्ट्रमी विधियों द्वारा। अब देखो नेक्स्ट Bond parameters है अपना आबंध एंथैल्पी, Bond EnthalpyBond और Bond energy. और Bond energy होती है दो परमाणुओं के मध्य उपस्थित आबंधों के एक मोल को तोड़ने के लिए जो एनर्जी अपने को देनी पड़ती है गैसीय अवस्था में, वो कहलाती है Bond energy या आबंध एनर्जी या आबंध एंथैल्पी। और इसको डेल्टा ए, चूंकि इससे अणु, ये अणु है और इसमें एटम मिल रहे हैं तो इसको डेल्टा ए एच यानी एटोमाइजेशन एंथैल्पी के रूप में भी दर्शाते हैं अपन। और यहाँ एनर्जी देनी पड़ेगी तो इसलिए प्लस होगी, और ये लगभग 435.8 किलो जूल पर मोल होती है। किसके लिए? हाइड्रोजन के लिए। तो आबंध एंथैल्पी क्या हो गई? गैसीय अवस्था में दो परमाणुओं के बीच में उपस्थित विशिष्ट आबंधों के एक मोल को तोड़ने के लिए आवश्यक ऊर्जा। दो परमाणुओं के मध्य उपस्थित, डेफिनेशन क्या हो जाएगी? दो परमाणु, ये दो परमाणु रहे, दो परमाणुओं के मध्य उपस्थित आबंधों को, आबंधों के एक मोल को गैसीय अवस्था में, गैसीय अवस्था में तोड़ने के लिए आवश्यक ऊर्जा आबंध एंथैल्पी या आबंध ऊर्जा कहलाती है। दो परमाणुओं के मध्य उपस्थित आबंधों के एक मोल को, ये दो परमाणुओं के मध्य उपस्थित आबंधों के एक मोल को गैसीय अवस्था में, ये गैसीय अवस्था में तोड़ने के लिए जितनी एनर्जी देनी पड़ती है अपने को, वो क्या कहलाती है? आबंध एंथैल्पी कहलाती है। जैसे O two G O G plus O G, ये हो जाएगी डेल्टा ए एच कितनी, plus four ninety eight kilo joule per mole. इसके अलावा जैसे एन टू है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन, इसको लिखते हैं एन ट्रिपल बॉन्ड एन। इसमें गैसीय अवस्था में आबंधों के एक मोल को तोड़ने के लिए, या यूं कह सकते हैं एक मोल अणु में उपस्थित आबंधों को तोड़ने के लिए, एक मोल अणु के किन्हीं दो परमाणुओं के बीच के आबंधों को तोड़ने के लिए आवश्यक ऊर्जा जो है वो क्या कहलाती है? किलो जूल पर मोल कहलाती है। तो नाइट्रोजन अणु में जो दो परमाणु है उनको पूर्णतया अलग अलग गैसीय अवस्था में पूर्णतया अलग अलग करने के लिए जो अपनी एनर्जी अपने को देनी पड़ी वो क्या कहलाती है? या समस्त जो नाइट्रोजन अणु के दो परमाणुओं के बीच में जो समस्त आबंध है उनको तोड़ने में जो एनर्जी देनी पड़ी है वो क्या कहलाती है? आबंध एंथैल्पी कहलाती है, आबंध ऊर्जा कहलाती है। इसके अलावा जैसे एच सी एल है अपने पास, इसको एच प्लस और सी एल, एच प्लस और सी एल गैस परमाणु में अलग करने के लिए जो एनर्जी देनी पड़ेगी वो क्या कहलाएगी? आबंध एंथैल्पी कहलाती है। लेकिन बहुपरमाणु अणु जो होते हैं उनमें आबंध सामर्थ्य का निर्धारण जो है वो आबंध एंथैल्पी और आबंध सामर्थ्य का निर्धारण जो है वो अपन आसानी से नहीं कर सकते। अब बहुपरमाणु अणु हैं उनके लिए आबंध एंथैल्पी का निर्धारण अपन सीधा नहीं कर सकते, तो इसके लिए बहुपरमाणु जो अणु हैं उनमें अपन आबंध एंथैल्पी के स्थान पर औसत आबंध एंथैल्पी या औसत आबंध ऊर्जा का इस्तेमाल करते हैं। बहुपरमाणुक अणुओं में औसत आबंध ऊर्जा पद का प्रयोग करते हैं।
यानी जितने आबंध टूटेंगे उनकी सबकी एनर्जी जोड़ करके बंधों की संख्या का भाग दे देंगे। जैसे एच टू ओ मॉलिक्यूल है, एच टू ओ मॉलिक्यूल गैसीय अवस्था में इसके एक एच और ओ एच को अलग करने में एनर्जी देनी पड़ेगी, यानी एक बंध तोड़ा अपन ने तो पहला बंध तोड़ने के लिए डेल्टा ए एच वन और वो है energy plus five zero two kilo joule per mole. फिर दूसरा बंध तोड़ेंगे ओ एच गैस में, H gas plus O gas, तो हो जाएगी डेल्टा ए एच टू और ये हो जाएगी plus four two seven kilo joule per mole. तो इसका औसत निकाल लेंगे अपन, कितने बंद तोड़े, पहला तोड़ने के लिए इतनी, दूसरा तोड़ने के लिए इतनी, टोटल बंद कितने तोड़े गए दो, तो औसत आबंध एंथैल्पी या आबंध ऊर्जा हो जाएगी इतनी kilo joule per mole. Next bond parameter है आबंध कोटि या bond order, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और यदि मैं बात करूं तो सहसंयोजी आबंध की लुईस जो अवधारणा है उसके अनुसार दो परमाणुओं के मध्य उपस्थित आबंधों की संख्या, जैसे एन ट्रिपल बॉन्ड एन जो है इसमें दो परमाणुओं के बीच में आबंधों की संख्या तीन है तो bond order बी ओ तीन हो जाएगा। ऑक्सीजन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन तो bond order टू हो जाएगा। हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन तो bond order एक हो जाएगा। तो सहसंयोजी आबंध की जो लुईस अवधारणा है उसके अनुसार दो परमाणुओं के मध्य, किसी अणु के दो परमाणुओं के मध्य जो आबंधों की संख्या है वो क्या कहलाती है, आबंध कोटि कहलाती है, bond order कहलाता है, आबंध क्रम कहलाता है। सहसंयोजी आबंध की लुईस अवधारणा के अनुसार किसी अणु में दो परमाणुओं के मध्य आबंधों की संख्या आबंध कोटि, bond order या बंध क्रम कहलाता है, बीओ। सहसंयोजी आबंध की लुईस अवधारणा के अनुसार किसी अणु में, ये कोई अणु है उसमें दो परमाणुओं के मध्य आबंधों की संख्या, ये दो परमाणुओं के बीच में आबंध तीन है तो बंध क्रम तीन, ऑक्सीजन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन दो बंध है तो वो बंध कोटि हो जाएगी दो, हाइड्रोजन हाइड्रोजन में एक है। इस तरीके से अपन ज्ञात कर सकते हैं।
इसके अलावा सी ओ, इसमें भी आबंध कोटि कितनी होती है? तीन होती है। तो आबंध कोटि इस तरीके से अपन ज्ञात कर सकते हैं कि सहसंयोजी आबंध है तो दो परमाणुओं के बीच में आबंधों की संख्या ही क्या कहलाती है? आबंध कोटि कहलाती है। अब सम इलेक्ट्रॉनिक अणु जो हैं, सम इलेक्ट्रॉनिकी इलेक्ट्रॉनिक अणुओं तथा आयनों में आबंध कोटि जो है वो समान होती है। इस बात का ये इंपॉर्टेंट लाइन है। सम इलेक्ट्रॉनिक अणु है या आयन है, उनमें आबंध कोटि समान होती है। फॉर एग्जाम्पल एफ टू और O two minus two, fluorine में नौ इलेक्ट्रॉन होते हैं एक फ्लोरीन में, तो दो में अठारह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। ऑक्सीजन एक में आठ होते हैं, दो में सोलह, और माइनस को प्लस करेंगे सोलह और दो अठारह। इसका bond order एक होता है, बी ओ इसका कितना एक, तो इसका भी कितना होगा एक हो जाएगा। तो बंध क्रम यदि सम इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है तो बंध क्रम भी क्या होगा, समान होगा। इसके अलावा जैसे N two C O N O plus, इन तीनों की आबंध कोटि जो है वो आगे निकालना सीखेंगे अपन। इसकी भी तीन है, इसकी भी तीन है और इसकी भी तीन है। इन तो एन टू के अंदर bond order three, C O के अंदर भी थ्री, एन ओ प्लस के अंदर भी थ्री होता है। ये कैसे होता है आगे अपन निकालेंगे इनको। अब bond order और Bond length और बॉन्ड एंथैल्पी का एक संबंध है, यानी आबंध कोटि bond order जब बढ़ती है तो आबंध एंथैल्पी भी बढ़ती है, यानी आबंधों के बीच में बंधों की संख्या, सॉरी परमाणुओं के बीच में बंधों की संख्या बढ़ती है, यानी आबंध कोटि बढ़ती है तो आबंधों को तोड़ने के लिए जो दी जाने वाली एनर्जी है वो भी बढ़ेगी। जैसे इसकी तीन है, इसकी दो है, इसकी एक है, जैसे जैसे अपन एक दो तीन की तरफ जा रहे हैं तो इस बॉन्ड को तोड़ने के लिए सबसे कम, इसको उससे ज़्यादा और सबसे ज़्यादा एनर्जी यहाँ देनी पड़ेगी। तो आबंध कोटि बढ़ने के साथ आबंध एंथैल्पी क्या होती है, आबंध एंथैल्पी बढ़ती है। और दूसरा है आबंध कोटि बढ़ने के साथ आबंध लंबाई घटती है, आबंध लंबाई Bond length क्या होती है, घटती है। आबंध कोटि बढ़ रही है तो बंध लंबाई घटती है, यानी जो ये बॉन्ड है वो सबसे छोटा होगा, ये बॉन्ड सबसे लंबा होगा, क्योंकि इसकी आबंध कोटि एक है, इसकी तीन है। तो बंध कोटि, आबंध कोटि bond order बढ़ने के साथ आबंध लंबाई घटती है। तो ये है Bond parameters. कौन कौन से? आबंध कोटि हो गई, आबंध कोण हो गया, आबंध लंबाई हो गई, आबंध एंथैल्पी हो गई। ये है बॉन्ड से संबंधित parameters.